यार क्या Satoshi Nakamoto की वापसी हो गई है? मतलब एक आदमी ने क्या करा, वो बाइनेंस जो crypto एक्सचेंज है उस पर वो गया और उसने वहाँ पे सत्ताईस बिटकॉइन खरीदे which is close to one million US dollar और सत्ताईस बिटकॉइन खरीद के Satoshi Nakamoto का जो एड्रेस है उस पर भेज दिए। हम सब जानते हैं कि Satoshi Nakamoto का जो एड्रेस है वो Satoshi Nakamoto के पास ही उसकी प्राइवेट कीज़ है या हमें सबको पता है कि वो नॉन रिकवरेबल है। और उस एड्रेस पे उसने सत्ताईस बिटकॉइन भेज दिए छः जनवरी को। माना यह जा रहा है कि तीन जनवरी को क्योंकि पंद्रह साल हुए थे बिटकॉइन का पहला ब्लॉक जो माइन हुआ था, तो उसकी सेलिब्रेशन में और कहीं ना कहीं जो बिटकॉइन का ईटीएफ आ रहा है राइट, उसको सेलिब्रेट करते हुए बंदे ने सत्ताईस बिटकॉइन मतलब one million US dollar Satoshi Nakamoto के जो एड्रेस है उस पर भेज दिए। जो सबसे पहला बिटकॉइन जब माइन हुआ था, you know जो पचास बिटकॉइन थे, जो पहला ब्लॉक था जब वो माइन हुआ था तो पचास बिटकॉइन रिवॉर्ड में मिलते थे। तो you know वो उस एड्रेस पे जो है जो Satoshi Nakamoto होल्ड करता था उस एड्रेस पे भेज दिए। अब समझ में ये नहीं आ रहा है कि सत्ताईस बिटकॉइन आदमी क्यों भेजेगा और कौन भेजेगा। भेजना ही था तो अगर सेलिब्रेशन के तौर पे as a token of appreciation तो एक बिटकॉइन भेज देता, मतलब सत्ताईस बिटकॉइन मतलब वन मिलियन यूएस डॉलर भेजना, मतलब आ, <laughs> क्या कहें, मतलब आ, सो बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि क्या ये Satoshi Nakamoto खुद तो नहीं है यार, मतलब Satoshi Nakamoto बाइनेंस पे जाएगा और वहाँ पे बिटकॉइन खरीद के अपने एड्रेस पे भेजेगा, मतलब यही काम रह गया उसको। ठीक है, अब जो भी ये इंसान है कुछ ना कुछ एक, एक आध दिन में या दो दिन में पता लग ही जाएगा, but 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 this is some news. मतलब सत्ताईस बिटकॉइन भेजना वो भी Satoshi Nakamoto के नॉन रिकवरेबल है जो कि एड्रेस, जो जिसको पता है बंदे को कि वो कभी रिकवर नहीं कर पाएगा और उस एड्रेस पे वो भेज रहा है। अ, दूसरा एक रिपोर्ट आई है, अ, एक रिपोर्ट you know जैसे कि बड़े-बड़ी संस्थाओं की रिपोर्ट आती है, उस रिपोर्ट के अंदर ये बोला गया कि जो ई टी एफ्स हैं उसके अंडर जितनी भी टोटल बिटकॉइन की सप्लाई है तो दस परसेंट सप्लाई जो है वो बिटकॉइन के ई टी एफ्स के अंडर होने वाली है दो हज़ार अट्ठाईस तक। तो चार साल के बाद टोटल सप्लाई जो है बिटकॉइन की उसका दस परसेंट जो है वो बिटकॉइन के ई टी एफ्स में जाने वाला है। सो ये एक बहुत बड़ी खबर है। और उसी रिपोर्ट का ये भी मानना है कि जून दो हज़ार चौबीस तक ethereum का जो है स्पॉट ईटीएफ जो है वो अप्रूव हो जाना चाहिए, क्योंकि बिटकॉइन का स्पॉट ईटीएफ अप्रूव होते ही जो ग्रे स्केल है वो एप्लीकेशन देगा कि जो एग्जिस्टिंग ethereum का फंड है उसे ईटीएफ में कन्वर्ट करने के लिए। और उस रिपोर्ट का ये मानना है कि क्योंकि C F T C ethereum को कमोडिटी मानता है तो ऑलरेडी एसईसी और सी सी एफ टी सी में काफ़ी लड़ाई है इस बात को लेके, क्योंकि एसईसी बोलता है कि अभी वो क्लियर नहीं है कि ethereum सिक्योरिटी है commodity, but C F T C is hundred percent sure that Ethereum is a commodity. तो चांसेस हैं कि ethereum का स्पॉट bitcoin etf जो है वो अप्रूव हो जाना चाहिए जून 2024 में, क्योंकि ethereum का ऑलरेडी जो फ्यूचर्स ईटीएफ है वो अप्रूव हो चुका है और यूएस में है, राइट। सो ये थी इंपॉर्टेंट कुछ खबरें। बाकी किसने वो 27 बिटकॉइन भेजे हैं Satoshi Nakamoto के एड्रेस पे, एक बारी कमेंट करके ज़रूर बताना कि कौन हो सकता है वो शख्स, Satoshi Nakamoto है या कौन है वो, मतलब आपको क्या लगता है, एक बारी कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.